नमस्कार दोस्तों, मैं Piyush Saxena EspireForLearning YouTube channel में आपका स्वागत करता हूं। तो बताइए कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप अच्छे होंगे और साथ ही साथ गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे होंगे और आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो हमारे EspireForLearning YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बढ़ते हैं हम आज के टॉपिक पर। Weekly CurrentAffairs की वीडियो है। आज जितनी भी CurrentAffairs रही है पूरे हफ्ते में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। टेस्ट के तौर पे आप इसे दीजिएगा। अगर आपने CurrentAffairs नहीं पढ़ी है पूरे हफ्ते में 9 मई से 15 मई तक, तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है ये वीडियो। Weekly CurrentAffairs की वीडियो है। अगर आप CurrentAffairs किसी भी चैनल से या कहीं से भी आप पढ़ते हैं तो काफ़ी यूज़फुल रहने वाला है आपके लिए ये सेशन, क्योंकि आपका ये टेस्ट हो जाएगा और जितना भी आपका स्कोर रहे आप लास्ट में मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हर एग्जाम्स के लिए इम्पॉर्टेंट है ये वीडियो, चाहे वो SSC हो, बैंक हो, स्टेट लेवल एग्जाम हो। 80 प्लस MCQ मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। इसकी पीडीएफ आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगी। telegram channel का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप लिंक पर क्लिक करें, ग्रुप ज्वाइन करें और पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और ये लिंक आपको कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगा। 9 मई से 15 मई तक जितनी भी CurrentAffairs है अब मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। पहला क्वेश्चन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अभी हाल ही में exclude has excluded Lakshmi Vilas Bank from second schedule of RBI Act after it was merged with which of the following bank? तो अभी रिजर्व, भारतीय रिजर्व बैंक ने लक्ष्मी विलास बैंक को आरबीआई अधिनियम की दूसरी अनुसूची से बाहर कर दिया है। अब इसका जो विलय रहा है वो रहा है डीबीएस बैंक में। तो डीबीएस बैंक एक फॉरेनर बैंक है, इसमें लक्ष्मी विलास बैंक का विलय कर दिया गया है डीबीएस बैंक में। अब जो लक्ष्मी विलास बैंक है उसको सेकंड शेड्यूल से बाहर कर दिया गया है आरबीआई एक्ट के। तो आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Who among the following participated in G20 Tourism Minister virtual meeting held on 4th of May 2021?
4 मई 2021 को आयोजित जी ट्वेंटी पर्यटन मंत्रियों की आभासी बैठक में निम्नलिखित में से किसने भाग लिया है? तो वो हैं प्रहलाद सिंह पटेल। प्रहलाद सिंह पटेल टूरिज्म मिनिस्टर हैं। इन्होंने ही जी ट्वेंटी समिट जो होने जा रहा है रोम के इटली में, उसमें पार्टिसिपेट करा है। तो ये वर्चुअली मोड में रहा है। प्रहलाद सिंह पटेल टूरिज्म मिनिस्टर हैं। इन्होंने जी ट्वेंटी पर्यटन मंत्रियों की आभासी बैठक में हिस्सा लिया है और इसकी अध्यक्षता इटली के पास है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि which of the following Indian state is build forest ponds to harvest rain water to replenish ground water. निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य भूजल को फिर से भरने के लिए वन तालाब का निर्माण हार्वेस्ट वर्षा जल के लिए कर रहा है? तो वो है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के द्वारा ये अभी करा जा रहा है forest pond to harvest rain water to replenish ground water. तो ये स्टेट गवर्नमेंट जो भी लेके आते हैं आपको ये याद रखने पड़ेंगे, एक नंबर में एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ओबिचुरीज से संबंधित है कि शशि नारायण सिंह जिनका हाल ही में निधन हो गया है वह किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो शीश नारायण सिंह फेमस पत्रकार हैं, जर्नलिस्ट थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। एक नंबर में ऐसे इंपॉर्टेंट बन सकते हैं क्वेश्चंस, तो आपको याद रखने पड़ेंगे। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि world migrant world day has been observed in 2021। तो किस डेट को या 2021 में विश्व प्रवासी पक्षी दिवस किस तारीख को मनाया गया है? तो वो है एट्थ ऑफ मई। 8 मई को इस साल 2021 में विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया गया है। ये हर साल अक्टूबर और साथ ही मई के सेकंड ऑफ सैटरडे, मतलब सेकंड शनिवार को मई और अक्टूबर के ये सेलिब्रेट करा जाता है। World migrant world day, sing fly soar like a world इसकी थीम है। Sing fly soar like a world is the theme of this year world migrant world day. Next question की तरफ बढ़ते हैं। Reserve Bank of India has constituted an advisory group to assist the second regulatory review authority, तो R R A 2.0, who will be the head of the group. भारतीय रिजर्व बैंक ने दूसरे नियामक समीक्षा प्राधिकरण आर आर ए 2.0 की सहायता के लिए एक सलाहकार समूह का गठन किया है और इस समूह के जो प्रमुख हैं वो हैं एस जानकी रमन। एस जानकी रमन को हेड बनाया गया है इस कमेटी का। रेगुलेशन रिव्यू अथॉरिटी 2.0 सलाहकार समूह का गठन किया गया है, तो उसके हेड आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, World Red Cross and Red Crescent Day, विश्व रेड क्रॉस और रेड क्रिसेंट डे हर साल किस दिन सेलिब्रेट करा जाता है या किस दिन मनाया जाता है? तो ये भी एट्थ मई को, एट्थ ऑफ मई को सेलिब्रेट करा जाता है। World Red Cross and Red Crescent Day, इसकी थीम आपको याद रखनी है World Red Cross and Red Crescent Day की अनस्टॉपेबल। अनस्टॉपेबल इसकी थीम है, इंपॉर्टेंट रहती हैं थीम्स भी। जितने भी डेज रहते हैं, चाहे वो जनवरी के हों, फरवरी के हों, मार्च के हों या अप्रैल के हों, हमने वन बाय वन हर एक मंथ की मैं एक वीडियो लेके आता हूं मंथ लास्ट में इंपॉर्टेंट डेज ऑफ अप्रैल के नाम से, ऐसे ही मार्च, फरवरी, जनवरी। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो उन वीडियोस को जरूर देख लें। अब आते हैं how many members are present in the advisory group to assist the second regulation review authority 2.0 constituted by RBI. तो आरबीआई द्वारा गठित दूसरे नियामक समीक्षा प्राधिकरण की सहायता के लिए सलाहकार समूह में कितने सदस्य मौजूद हैं? तो वो हैं 6, और इसके जो हेड हैं एस जानकी रमन। पीछे मैंने आपको इसमें ये बता दिया है, तो आपको ये याद रखना है कितने मेंबर्स हैं इसमें, 6 मेंबर हैं और हेड कौन है वो भी आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि World Thalassemia Day is celebrated on every year to commemorate thalassemia victims to encourage those who struggle to live with the disease. विश्व थैलेसीमिया दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है ताकि थैलेसीमिया पीड़ितों को याद किया जा सके और उन लोगों को प्रोत्साहित किया जा सके जो इस बीमारी, इस बीमारी से जीने के लिए संघर्ष करते हैं। तो ये भी हर साल वर्ल्ड थैलेसीमिया डे 8 मई को सेलिब्रेट करा जाता है। तो 8 मई को वर्ल्ड थैलेसीमिया डे या विश्व थैलेसीमिया दिवस, इसकी थीम है addressing health inequality across the global thalassemia community. Addressing health inequality across the global thalassemia community इसकी थीम रहेगी वर्ल्ड थैलेसीमिया डे की, और ये हर साल 8 मई को सेलिब्रेट करा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Satyajit Ray lifetime achievement award for excellence in cinema has been instituted from this year will be given at the International Film Festival of India. The award consists at a cash prize of what? Satyajit Ray Lifetime Achievement Award for Excellence in Cinema की स्थापना इस वर्ष से की गई है, जिसे अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में दिया जाएगा। पुरस्कार में नगद पुरस्कार क्या है?
तो वो अमाउंट बताना है कैश प्राइस का जो दिया जाएगा Satyajit Ray lifetime achievement award for excellence in cinema में। ये एक अवार्ड है जो अब हर साल से I F F I, जब ये international film festival of India होगा उसमें ये अवार्ड दिया जाएगा। 10 लाख रुपए इसमें इनाम के तौर पर कैश प्राइस दिया जाएगा। तो ये भी आपको याद रखना है, एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। A book titled Manohar Parrikar Brilliant Mind Simple Life has been authored by whom? Manohar Parrikar Brilliant Mind Simple Life नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो वो हैं नितिन अनंत गोखले। नितिन अनंत गोखले के द्वारा ये पुस्तक रिलीज करी गई है। ऑथर हैं इसके Manohar Parrikar brilliant mind simple life के। एक अलग से सेशन लेके आऊँगा, बुक एंड ऑथर से संबंधित होगा, कौन सी बुक किसके द्वारा लिखी गई है वो उसमें आपको सब मिल जाएगा। नेक्स्ट, ये भी एक नोवेल है Hamnet, who won the National Book Critics Circle Prize for Fiction, who is the author? तो एक उपन्यास हैमनेट ने फिक्शन के लिए नेशनल बुक क्रिटिक्स सर्कल पुरस्कार जीता है। अब इसके लेखक कौन है वो आपको बताना है कि ये हैमनेट किसके द्वारा लिखा गया उपन्यास है। तो वो है मैगी ऑफरेल। मैगी, मैगी ऑफरेल के द्वारा ये नोवेल लिखा गया है Hamnet. National Book Critics Circle Prize for fiction ये अवार्ड इनको मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, under the Harihar scheme which state government will provide jobs to children turned 18 years old while living in child care institutions. तो हरिहर योजना के तहत कौन सी राज्य सरकार बाल देखभाल संस्थानों में रहने के दौरान 18 वर्ष की आयु के बच्चों को नौकरी देगी? तो वो है हरियाणा। हरिहर के नाम से आपको ये क्लियर हो जाएगा हरियाणा। एक नंबर में कि गवर्नमेंट जो स्कीम है वो किस राज्य ने लॉन्च करी है, बस आपको स्कीम का नेम और राज्य का नेम आपको याद रखना है। हरिहर स्कीम किसने लॉन्च करी है तो वो है हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of eminent sculptor and Rajya Sabha member and Padma Vibhushan awardee who has passed away recently? प्रख्यात मूर्तिकार, राज्यसभा सदस्य, पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित होने वाले व्यक्ति का नाम क्या है जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो वो हैं रघुनाथ महापात्रा। रघुनाथ महापात्रा का नेम आपको याद रखना है। एमिनेंट स्कल्पचर्स थे, राज्यसभा मेंबर भी ये रहे हैं और पद्म विभूषण अवार्डी थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the name of Mian ka Bara railway station has been changed to Mahesh Nagar, it is in which state. तो मियाँ का बाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर महेश नगर कर दिया गया है, जिसमें अब ये किस राज्य में स्थित है। तो मियाँ का बाड़ा इस रेलवे स्टेशन है, इसका नाम बदलकर महेश नगर रख दिया गया है। ये जिस राज्य में है और किस राज्य के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है वो आपको बताना है, तो वो है जोधपुर, राजस्थान में। राजस्थान के जोधपुर में मियाँ का बाड़ा रेलवे स्टेशन का नेम बदलकर महेश नगर रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। आपको याद रखना है, एक नंबर में ये पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government has announced the launch of the Mukhyamantri Covid Upchar Yojana amid a rise in COVID cases in the state. तो किस राज्य सरकार ने राज्य में कोविड मामलों में वृद्धि के बीच मुख्यमंत्री सहकारी योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो ये योजना दो बार आ गया है। आपको क्वेश्चन पे फोकस करना है कि मुख्यमंत्री कोविड उपचार योजना किस राज्य के द्वारा अनाउंस करी गई है या किसके द्वारा लॉन्च करी गई है। तो मुख्यमंत्री सहकारी योजना जो स्टार्ट करी है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने, मध्य प्रदेश के द्वारा मुख्यमंत्री सहकारी योजना शुरू करने की घोषणा की गई है। तो मुख्यमंत्री कोविड उपचार योजना मध्य प्रदेश, हरिहर स्कीम हरियाणा। तो ऐसे ही आपको ये याद रखते चलने हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, टेनिस से संबंधित है। अभी हाल ही में Aryna Sabalenka has won men's women's single title. तो अभी आर्यना सबलेंका ने वुमेन्स सिंगल टाइटल अपने नेम, अपने नाम करा है मटुआ मैड्रिड ओपन में by defeating Australia's Ashleigh Barty. Australia की एशले बार्टी को हराकर आर्यना सबलेंका ने वुमेन सिंगल का टाइटल अपने नाम करा है मटुआ मैड्रिड ओपन में। तो मटुआ मैड्रिड ओपन टेनिस से संबंधित है। इसमें जो ये आर्यना सबलेंका हैं, ये पूछा गया है किस देश से हैं, तो ये आप देख रहे हैं Belarus. She is from which country, तो ये बेलारूस से हैं Aryna Sabalenka. Women single title इन्होंने अपने नाम करा है ऑस्ट्रेलिया की एशले बार्टी को हटा हराकर। तो जितने भी क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे मैंने वन बाई वन इसमें आपको बता दिए हैं। अब इसी से संबंधित है ये नेक्स्ट क्वेश्चन कि Alexander Zverev has won the men's single title. अब ऐसे ही एक नंबर में पूछ लिया जाएगा कि मटुआ मैड्रिड ओपन का मेंस सिंगल का टाइटल किसके नाम रहा है, तो वो है अलेक्जेंडर ज़ेवरेव। अब इन्होंने किसको हराया है, तो इटालियन मैटुआ Berrettini. Italian Matteo Berrettini को हराकर men's single title of the Mutua Madrid Open का इन्होंने अपने नाम करा है। तो वो कौन है? अलेक्जेंडर ज़ेवरेव। अब आपको बताना है कि ये अलेक्जेंडर ज़ेवरेव किस कंट्री से बिलोंग करते हैं। जैसे हमने पीछे बताया था कि Aryna Sabalenka is from Belarus. अब आपको बताना है कि अलेक्जेंडर ज़ेवरेव ये किस देश से हैं, तो वो है जर्मनी। जर्मनी के हैं ये अलेक्जेंडर ज़ेवरेव। और तो आपको दोनों ही याद रखने हैं, मेंस सिंगल टाइटल भी और वुमेन्स सिंगल टाइटल भी, किस किस ने जीता है। आर्यना सबलेंका ने बेलारूस की हैं women single title, Alexander Zverev men's single title Mutua Madrid Open का। तो आपको दोनों ही याद रखने हैं। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उससे पहले अगर आपने लाइक नहीं करा है तो लाइक करना ना भूलें वीडियो को। Who has won 2021 Spanish Grand Prix title? 2021 का स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स खिताब किसने जीता है? तो ज़्यादातर लुइस हैमिल्टन के द्वारा ये फार्मूला वन रेस जीती जाती हैं। तो लुइस हैमिल्टन ने अभी ये ग्रैंड प्रिक्स अपने नाम करा है, Spanish Grand Prix title Lewis Hamilton के द्वारा ये टाइटल अपने नाम करा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of Nepalese climber who scaled Mount Everest for twenty fifth time? तो आप 25वीं बार इन्होंने ये माउंट एवरेस्ट को क्लाइंब करा है। अब इसकी हाइट अभी इंक्रीज हुई है 0.86 सेंटीमीटर, या इसको 0.86 मीटर भी आप बोल सकते हैं। पहले थी डबल एट फोर एट, अब double eight four eight point eight six metre हो गई है हाइट माउंट एवरेस्ट की। तो 25वीं बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले नेपाली पर्वतारोही का नाम क्या है? तो वो है कामी रीता। कामी रीता इन्होंने अपना ही रिकॉर्ड ब्रेक करा है, 25 बार इन्होंने माउंट एवरेस्ट को क्लेम कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं कि who succeeded Sarbananda Sonowal as fifteenth chief minister of Assam. तो किसने सर्बानंद सोनोवाल को हराकर पंद्रहवें चीफ मिनिस्टर बने हैं असम के? तो असम के जो पंद्रहवें चीफ मिनिस्टर बने हैं, हिंदी में थोड़ा ही गड़बड़ है, इसको मैं सही कर दूंगा, आपको याद रखना है। पहले थे सर्बानंद सोनोवाल, अब जो अपॉइंट हुए हैं या अब जो बने हैं हिमंत विश्व शर्मा। पंद्रहवें चीफ मिनिस्टर ऑफ असम जो बने हैं हिमंत विश्व शर्मा, इनका नेम आपको याद रखना है। एक नंबर में जितने भी ये सीएम बने हैं राज्यों के पूछ लिए जाएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी CBSE central board of secondary education के द्वारा लॉन्च करा गया है एक new mobile application for psycho social wellness for student and parents. What is the name of app? तो ये सीबीएसई ने छात्रों और अभिभावकों के मानसिक सामाजिक कल्याण के लिए एक नया मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। इस ऐप का नेम है Dost for life. Dost for life या सीबीएसई दोस्त फॉर लाइफ सीबीएसई के द्वारा लॉन्च करा गया है। न्यू मोबाइल एप्लीकेशन है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, London based property consultant Knight Frank has released New Delhi and Mumbai in 32 and 36 position respectively in the global prime residential index. What, अब ये कह रहा है which city has topped. तो अभी ये एक रैंक रिलीज करी गई थी ग्लोबल प्राइम रेजिडेंशियल इंडेक्स, इसमें जो न्यू दिल्ली है 32 प्लेस पर है, मुंबई 36 प्लेस पर है। आपको बताना है कि टॉप कौन करेगा। प्रॉपर्टी कंसल्टेंसी नाइट फ्रैंक के द्वारा ये रिलीज करी गई थी इंडेक्स। अब ये इंडेक्स है क्या, तो अभी हाल ही में कोरोना के चलते आप जो प्लाट थे या आप आपका रेजिडेंट था इसको सस्ते हो गए हैं न्यू दिल्ली और मुंबई में भी। तो सेंजेस चाइना का है, ये प्रॉपर्टी कंसल्टेंसी के द्वारा रिलीज में ये टॉप करा गया है ग्लोबल प्राइम रेजिडेंशियल इंडेक्स में। और शंघाई सेकंड नंबर पे है, गुआंगज़ौ थर्ड नंबर पे है और न्यूयॉर्क लास्ट नंबर पे है। न्यू दिल्ली 32 प्लेस पर है, मुंबई 36 प्लेस पर है और बेंगलुरु 40 प्लेस पर है ग्लोबल प्राइस रेजिडेंशियल इंडेक्स पे। बस आपको ये इंडेक्स का नेम और कौन-कौन किस पोजीशन पे है, कौन सा स्टेट इंडिया का, बस आपको ये फोकस करना है, स्टेट या सिटी। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। राफेल नडाल ने अभी ये वॉन करा है, Laureus sports person of the year नामित किया गया है इनको। तो राफेल नडाल स्पेन से हैं, जिन्हें 2021 का Laureus sportsman of the year का अवार्ड दिया गया है। तो राफेल नडाल स्पेन से हैं, Laureus sportsman of the year. और जो नाओमी ओसाका हैं इनको Laureus sports women of the year का अवार्ड दिया गया है। तो ये आपको याद रखना है कि अब ये क्वेश्चन है क्या, तो she is from which country, मतलब नाओमी ओसाका किस देश से हैं, तो ये है जापान। जापान की Naomi Osaka Laureus sports women of the year and Rafael Nadal Spain Laureus sport sportsman of the year, दोनों ही आपको याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट बनेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी anti COVID nineteen therapeutic drug called drug two deoxy D glucose two D G V इसे बोला जाता है, is developed by. एक कोविड नाइन्टीन चिकित्सा दवा जिसे ड्रग टू डीऑक्सी D glucose two D G कहा जाता है, को किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो वो है D R D O. D R D O defence research development organisation के द्वारा इसको विकसित करा गया है drugs to deoxy D glucose को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the first Parsi on Indian cricket team since 1975 has been picked in Indian test squad for World Test Championship final. अब जो ये वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप है इंग्लैंड में होने जा रहा है, इंडिया और न्यूजीलैंड इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, मतलब जो फाइनल होगा इंडिया और न्यूजीलैंड में होगा, इनके बीच होगा। 1975 से भारतीय क्रिकेट टीम में पहले पारसी का नाम जो अब अपॉइंट हुए हैं या जिनको नियुक्त करा गया है, चुना गया है विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में, तो वो हैं अर्जन नागवासवाला। अर्जन नागवासवाला ये टेस्ट टीम का पार्ट रहेंगे जो न्यूजीलैंड के विरुद्ध खेला जाएगा इंग्लैंड में, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among these won the best actor award at New York City International Film Festival? इनमें से किसे New York City International Film Festival में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है? तो वो हैं अनुपम खेर। अनुपम खेर को ये अवार्ड दिया गया है best actor award at New York City International Film Festival में, तो आपको इनका नेम याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the author of the book elephant in the bomb, हाथी इन द बॉम्ब। अगर आप ये को जितनी बुक्स आती हैं इनके नेम इंग्लिश में ही होते हैं, तो आपको इंग्लिश में याद रखेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो एलिफेंट इन द बॉम्ब पुस्तक के लेखक का नाम आपको बताना है। एक्ट्रेस हैं कल्कि कोचलिन, इनकी पहली बुक है ये एलिफेंट इन द बॉम्ब, ये रिलीज अभी हुई है हाल ही में, तो ये ऑथर और बुक का नेम आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, PM Modi has participated in a European Council meeting, which country hosted the Indo-European Union leaders meeting in 2021? तो 2021 में पीएम नरेंद्र मोदी ने यूरोपीय परिषद की बैठक में हिस्सा लिया है। अब भारत और यूरोपीय संघ के नेताओं की बैठक की मेजबानी इस साल कौन सा देश कर रहा है? तो वो है पुर्तगाल। पुर्तगाल के द्वारा इसकी अध्यक्षता की जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which countries participation in parliament structured cooperation defense initiative has been approved by European Union recently? तो हाल ही में यूरोपीय संघ द्वारा स्थायी संरक्षा सहयोग रक्षा पहल में किस देश की भागीदारी को मंजूरी दी गई है? तो वो हैं, तीनों हैं, नॉर्वे भी है, कनाडा भी है और यूनाइटेड स्टेट मतलब संयुक्त राज्य अमेरिका भी है। तीनों देशों को अभी हाल ही में इसमें defence initiative has been approved by European Union recently. तो आपको तीनों के नेम आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is the headquarter of the European Union situated? यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये है बेल्जियम ब्रुसेल्स, ब्रुसेल्स में है बेल्जियम के। तो बेल्जियम के ब्रुसेल्स में इसका हेडक्वार्टर है यूरोपियन यूनियन का। अभी हाल ही में ये मीटिंग में पार्टिसिपेट करा है मोदी जी ने, तो ये भी आपको याद रखना है। ऐसे ही एक नंबर में ये स्टैटिक पूछ लिए जाते हैं। अब बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको ये ध्यान से सुनना है। Doctor Tahera Qutbuddin recently become the first person of Indian origin to win 50th Sheikh Zayed Book Award. Sheikh Zayed Book Award is considered the which type of the Arab world? तो डॉक्टर ताहिरा कुतुबुद्दीन हाल ही में 15वीं शेख जायद बुक पुरस्कार जीतने वाली भारतीय मूल की पहले व्यक्ति बनी हैं। शेख जायद बुक अवार्ड को अरब जगत का ये कौन सा अवार्ड माना जाता है? तो ये अरब जगत का नोबेल पुरस्कार भी इसको माना जाता है। अब ये कौन सा अवार्ड है? तो फिफ्टीथ शेख जायद बुक अवार्ड किसको दिया गया है? ताहिरा कुतुबुद्दीन को। ये मुंबई में इनका जन्म हुआ था, इंडियन है तो भारतीय मूल की हैं और नोबेल पुरस्कार कहा जाता है इस अवार्ड को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इसरो का ISRO's V S S C has developed three different type of ventilators and an oxygen concentrator. अब इसका नेम आपको बताना है वेंटिलेटर का। Is a low cost ventilator equivalent to commercial available high end ventilator. तो इसरो के वी एस एस सी ने तीन अलग अलग प्रकार के वेंटिलेटर और एक ऑक्सीजन सांद्रक विकसित किया है। अब आपको बताना है उस वेंटिलेटर का नेम जिसका व्यावसायिक रूप से उपलब्ध उच्च अंत वेंटिलेटर के बराबर एक कम लागत वाला वेंटिलेटर है। तो उसका नेम है वायु। वायु एक वेंटिलेटर का नेम है, तो ये आपको याद रखना है। अब इसमें ये थ्री टर्म और आई हैं, इनके बारे में भी मैं आपको आगे अब बताऊंगा। एक प्राण है, स्वास्थ्य है और श्वास। अब ये क्या क्या है वो हम आगे इसमें पढ़ेंगे। अब आपको बस कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि वी एस एस सी की फुल फॉर्म क्या है। इसरो के वी एस एस सी ने तीन अलग अलग प्रकार के वेंटिलेटर और एक ऑक्सीजन सांद्रक विकसित किए हैं। प्राण एक अम्बु वेग के स्वचालित संपीड़न द्वारा रोगी को श्वसन गैस पहुंचाने के लिए है और स्वच्छता को बिजली के बिना काम करने के लिए डिजाइन किया गया है। तो स्वच्छता और प्राण दोनों आपको यहाँ से ये पता चल गए हैं। और वायु व्यावसायिक रूप से उपलब्ध उच्च अंत वेंटिलेटर के बराबर कम लागत वाला वेंटिलेटर है। और तिरुवनंतपुरम में पोर्टेबल मेडिकल ऑक्सीजन कंटेनर जो है उसका नेम है श्वास। तो ये आपको यहाँ से क्लियर हो गया होगा। आपको ये याद रखने हैं कौन सा किसके पर किस लिए और उसका पर्पस क्या है जो ये यूज हुए हैं। वी एस एस सी की फुल फॉर्म आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बतानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which company has received RBI approval for the prepaid payment business. Prepaid भुगतान व्यवसाय के लिए किस कंपनी ने आरबीआई की मंजूरी मिली है, किस कंपनी को? तो वो है बजाज फाइनेंस। इसका नेम आपको याद रखना है बजाज फाइनेंस का, इसे अप्रूवल दिया गया है आरबीआई के द्वारा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, which company has unveiled the COVID nineteen vaccine finder tool. किस कंपनी ने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन खोजक उपकरण का अनावरण किया है? तो वो है पेटीएम। पेटीएम के मिनी ऐप स्टोर पर आपको ये मिल जाएगा COVID nineteen vaccination finder tool, आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, national technology day is celebrated on across India. राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस पूरे भारत में किस दिन सेलिब्रेट करा जाता है? तो वो है इलेवेंथ ऑफ मई। ग्यारह मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस पूरे भारत में मनाया जाता है, तो आपको याद रखना है national technology day eleventh of May. अब आते हैं आईसीसी अवार्ड की तरफ कि who has been named ICC men's player of the month for April 2021। अब अप्रैल में अभी हाल ही में ICC men's player of the month नामित किया गया है, तो वो कौन है? वो है बाबर आजम। तो 2 अप्रैल में आईसीसी का जो अवार्ड मिला है बाबर आजम को दिया गया है। जनवरी से ये अवार्ड हर मंथ में दिया जा रहा है। जनवरी में ऋषभ पंत, फरवरी में आर अश्विन और मार्च में भुवनेश्वर कुमार, अप्रैल में जो दिया गया है बाबर आजम को, क्योंकि आईपीएल के चक्कर में कोई भी आईसीसी इवेंट नहीं खेला है टीम इंडिया ने। तो आपको बाबर आजम का नेम याद रखना है, पाकिस्तान से हैं। आईसीसी का मेंस प्लेयर ऑफ अ मंथ वो भी अप्रैल के लिए इनको दिया गया है। अब ऐसे ही women's player of a month for April 2021 जिनको दिया गया है उनका नेम है एलिजा हेली। तो अप्रैल में जो आईसीसी अवार्ड दिया गया है महिला खिलाड़ी को वो है एलिजा हेली।
ऑस्ट्रेलिया की हैं। अब जनवरी में शबनिम इस्माइल को साउथ अफ्रीका की हैं, इनको दिया गया था। फरवरी में बैट मूनी को इंग्लैंड से हैं और आपका मार्च में लिजेल ली, वो भी साउथ अफ्रीका से हैं। और ये अप्रैल का आपको याद रखना है एलिजे हेली का नेम, ये ऑस्ट्रेलिया से है। जितने भी ये अवार्ड थे जो मैंने आपको एडिशनल जानकारी बताई है, आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा और साथ ही इसकी पीडीएफ आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगी। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि which institution has released a report title connected commerce creating a road map for digital inclusive Bharat in collaboration with Mastercard. तो किस संस्था ने मास्टर कार्ड के सहयोग से कनेक्टेड कॉमर्स और डिजिटल इंक्लूसिव भारत के लिए एक रोड मैप तैयार करने के लिए ये रिपोर्ट जारी की है? तो ये किस किस के साथ कोलैबोरेशन रहा है मास्टर कार्ड का? तो वो मास्टर कार्ड का किसके साथ कोलैबोरेशन रहा है वो है नीति आयोग। अब इसका टाइटल आपको याद रखना है रिपोर्ट का, connected commerce creating a road map for a digital inclusive Bharat. Collaboration रहा है मास्टर कार्ड का नीति आयोग के साथ। बस आपको ये जिनके साथ कोलेबोरेशन रहा है उनका नेम आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में आरबीआई के आरबीआई ने अपॉइंट करा है एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के तौर पर, तो वो कौन अपॉइंट हुए हैं आरबीआई के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के रूप में? तो वो हैं जॉस जे कट्टूर। भारतीय रिजर्व बैंक के कार्यकारी निदेशक बने हैं जॉस जे कट्टूर। इनका नेम आपको याद रखना है। Name the author of the book Life in a Clock Tower Valley. Life in a Clock Tower Valley पुस्तक के लेखक का नेम है Shakur Rather. Shakur Rather, option C right answer रहेगा। ये ऑथर हैं Life in the Clock Tower Valley के शकूर राथर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the bank who recently launched a chatbot Eva on CSC digital Seva portal to support the village level entrepreneurs. तो उस बैंक का नेम आपको बताना है जिसने हाल ही में ग्राम्य स्तर के उद्यमियों का समर्थन करने के लिए सीएससी डिजिटल सेवा पोर्टल पर एक चैटबॉट ईवा लॉन्च किया है, तो वो है HDFC bank. HDFC bank के द्वारा ये CSC common service centre digital Seva portal पर चैटबॉट ईवा लॉन्च करा है एचडीएफसी बैंक ने। तो एचडीएफसी बैंक का नेम आपको याद रखना है। ये चैटबॉट ईवा इसी के द्वारा लॉन्च करा गया है common service centre digital Seva portal पर टू सपोर्ट द विलेजेस. तो आपको ये पूरा क्वेश्चन ऐसे ही पीडीएफ में मिल जाएगा, इसको रिवाइज कर सकते हैं। एक बार अच्छे से वीडियो देख लेंगे, सारे क्वेश्चन आपको यहाँ से याद हो जाएंगे।
अभी हाल ही में ये एक स्टेट ने लॉन्च करा है ओरा स्कॉलरशिप प्रोग्राम। अब ये of Shri Aurobindo society for all the student of the state. तो निम्नलिखित में से किस राज्य ने हाल ही में राज्य के सभी छात्रों के लिए श्री अरविंदो सोसाइटी का औरा छात्रवृत्ति कार्यक्रम शुरू किया है? वो है त्रिपुरा गवर्नमेंट। त्रिपुरा सरकार के द्वारा या त्रिपुरा राज्य ने ये औरा स्कॉलरशिप प्रोग्राम लॉन्च करा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the following who has been elected the prestigious National Academy of Science in recognition of his distinguished and continued achievement in original research. तो निम्नलिखित में उनका नेम आपको बताना है जिन्हें मूल अनुसंधान में उनकी प्रतिष्ठा और सतत उपलब्धियों की मान्यता में प्रतिष्ठित राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी के लिए चुना गया है। तो वो हैं शंकर घोष। शंकर घोष को अभी हाल ही में अपॉइंट करा गया है distinguished and continued achievement in original research. तो वो कौन है? शंकर घोष। इनका नेम आपको याद रखना है शंकर घोष का। अगर आपने वीडियो लाइक नहीं करा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following has been appointed as a national president of FICCI Ladies Organization FLO। निम्नलिखित में से किसे फिक्की दी लेडीज ऑर्गेनाइजेशन ही आप इसको पढ़िएगा, राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो वह हैं उज्ज्वला सिंघानिया। उज्ज्वला सिंघानिया को फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन के रूप में अपॉइंट करा गया है उज्ज्वला सिंघानिया को। अब हाल ही में इन्होंने सिडबी के डिप्टी मैनेज डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर भी अपॉइंट हुए हैं, तो उनका नेम भी आपको बताना है कि भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक सिडबी के उप प्रबंध निदेशक के रूप में जो कार्यभार संभाला है वो हैं Sudatta Mandal. Deputy managing director बने हैं small industrial development bank of India के सुदत्त मंडल। सुदत्त मंडल मैनेजिंग डायरेक्टर, वो भी deputy managing director of SIDBI. Next question है, e commerce company Snapdeal has launched a tool to connect COVID-19 patients with potential plasma donor. What is the name of a tool? E-commerce company Snapdeal ने संभावित प्लाज्मा दाताओं के साथ कोविड नाइन्टीन रोगियों को जोड़ने के लिए एक उपकरण लॉन्च किया है। अब इस टूल का जो नेम है वो है संजीवनी।
संजीवनी एक टूल है, स्नैपडील के द्वारा इसे लॉन्च करा गया है। जो भी प्लाज्मा डोनर हैं और जो कोविड नाइन्टीन रोगियों हैं या रोगी हैं उनको जोड़ने के लिए ये पोर्टल लॉन्च करा गया है संजीवनी स्नैपडील के द्वारा। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच स्टेट या union territory police has launched a vehicle helpline called CoviVan to help senior citizens. तो किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की पुलिस ने वरिष्ठ नागरिकों की मदद के लिए कोवी वैन नामक एक वाहन हेल्पलाइन शुरू की है? तो वो है दिल्ली गवर्नमेंट। जो जितने भी ये स्टेट गवर्नमेंट स्कीम होती हैं उनमें स्कीम का नेम कोवी वैन ये किसके द्वारा लॉन्च करा गया है, हेल्पलाइन नंबर है दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा। बस आपको ये ऐसे ही याद रखते चलना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which bank has entered into a tie up with Mashreq Bank, a leading financial institution in the UAE, to facilitate money transfer to India? The partnership will support Mashreq's faster payment product Quick Remit, which was launched in 2017। तो किस बैंक ने भारत में धन हस्तांतरण के लिए सुविधा के दस धन हस्तांतरण की सुविधा के लिए संयुक्त राज्य अमीरात के एक प्रमुख, प्रमुख वित्तीय संस्थान मशरिक बैंक के साथ एक समझौता किया है? यह समझौता 2017 में शुरू की गई मशरिक के तेज भुगतान उत्पाद के लिए है और उस उत्पाद का नेम है क्विक रेमिट का सफल समर्थन करेगी। तो वो बैंक है फेडरल बैंक। तो फेडरल बैंक का नेम आपको याद रखना है, इसने टाई अप करा है मशरिक बैंक से। ये कहाँ का बैंक है? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है यूएई का। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि a voice to lead a vision for future health care, ये थीम है इंटरनेशनल नर्सेज डे की। अब ये हर साल किस दिन सेलिब्रेट करते हैं वो आपको बताना है कि अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस, अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस का जो विषय है a voice to lead future for health care, इसकी थीम है अंतर्राष्ट्रीय नर्स डे की और ये हर साल 12 मई को सेलिब्रेट करा जाता है। आपको याद रखना है international nurses day twelfth of May. Next question है, who has been named Chief Executive Officer of National Asset Reconstruction Company Limited या बैड बैंक। तो National Asset Reconstruction Company Limited या बैड बैंक के मुख्य कार्यकारी अधिकारी का नाम या किसे अपॉइंट करा गया है तो वो हैं पद्म कुमार माधवन नायर। पद्म कुमार माधवन नायर को अभी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनाया है नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन लिमिटेड का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has sworn in fourteenth NASA administrator. तो नासा के प्रशासक के तौर पे जो अपॉइंट हुए हैं बिल नेल्सन, फोर्टीनवें या चौदहवें नासा प्रशासक बने हैं बिल नेल्सन। इनका नेम आपको याद रखना है बिल नेल्सन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a committee will study the Supreme Court's order striking down quota from Maratha community in Maharashtra. Who is the chairman of the committee. तो अभी मराठा कम्युनिटी के लिए कोटा दिया गया है महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा, 50% कोटा दिया जाएगा जो मराठा कम्युनिटी है उसको महाराष्ट्र में। तो इसी के ऊपर स्टडी करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने एक कमेटी बनाई है और उस कमेटी के जो हेड हैं उनका नेम आपको बताना है। तो उसके जो चेयरमैन रहे हैं दिलीप भोसले, दिलीप भोसले को इस कमेटी के चेयरमैन बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which bank has announced the launch of I choose my number feature for all its customer across India. तो किस बैंक ने भारत भर में अपने सभी ग्राहकों के लिए मैं अपना नंबर चुनूं सुविधा शुरू करने की घोषणा की है? तो वो है Jana small finance bank. Jana small finance bank ने I choose my number feature launch करा है all its customer across India. अब आप जो भी अकाउंट नंबर होता है अपने अकॉर्डिंग उसे चूज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Prime Minister Narendra Modi will not travel to which country next month to attend a summit of G seven grouping. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जी सेवन समूह के शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए अगले महीने किस देश की यात्रा नहीं करेंगे? तो वो है यूनाइटेड किंगडम। जो जी सेवन समिट 2021 का होने जा रहा है वो है यूनाइटेड किंगडम में, और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने वहां पर जाने से मना कर दिया है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि Vijay Watling has announced his retirement from all forms of cricket. He is from which country. तो विजय वॉटलिंग ने क्रिकेट के सभी रूपों से अपनी सेवानिवृत्ति की घोषणा की है। वह किस देश से हैं? तो वो देश है न्यूजीलैंड, क्योंकि न्यूजीलैंड से हैं और न्यूजीलैंड में ही फाइनल होने जा रहा है न्यूजीलैंड और इंडिया का, जो ब्रिटेन में होगा, उसी के बाद ये संन्यास ले लेंगे विजय वॉटलिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2021 का AIBA men's world boxing championship will be held in which country. तो अभी हाल ही में 2021 का आईबा पुरुषों की विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप किस देश में आयोजित की जाएगी? तो वो है बेलग्रेड सर्बिया में। जी 2021 का AIBA men's world boxing championship आयोजित होने जा रहा है अक्टूबर से नवंबर के बीच में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है K R Gauri Amma who has passed away recently was the senior most and second largest serving MLA in the Legislative Assembly of which state? तो के आर गौरी अम्मा जिनका हाल ही में निधन हो गया है, किस राज्य की विधानसभा में सबसे वरिष्ठ और सबसे लंबे समय तक दूसरी विधायक रही हैं? तो वो है केरल। केरल की हैं के आर गौरी अम्मा जिनका हाल ही में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following institute has been conferred with the Green Urja Award? निम्नलिखित में से किस संस्थान ने ग्रीन ऊर्जा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो वो संस्थान कौन सा है जिसे ग्रीन ऊर्जा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो वो है Indian Renewable Energy Development Agency Limited. तो Indian Renewable Energy Development Agency Limited I R E D A को ग्रीन ऊर्जा अवार्ड दिया गया है। तो आपको याद रखना है I R E D A का नेम और ग्रीन ऊर्जा अवार्ड इसको दिया गया है। Recently which Prime Minister of Nepal has tool the vote of confidence in House of Representative? तो अब ये नेपाल की पार्लियामेंट या नेपाल की जो भी रहा है उथला पथली देखने को मिली है कि केपी शर्मा ओली को पहले प्रतिनिधि सभा में विश्वास मत उन्होंने खो दिया था। अब दोबारा से न्यूज़ आई है कि केपी शर्मा ओली दोबारा से प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं नेपाल के। तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है नेपाल में ये हो क्या रहा है। अभी लास्ट में आपको मैं दोबारा से इसमें ये बताऊंगा। तो आपको केपी शर्मा ओली का नेम याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Puducherry has achieved 100% tap water connection in rural areas under which mission? Puducherry ने किस मिशन के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में 100% नल का जल कनेक्शन हासिल किया है? तो वो कौन सा मिशन है जिसके through 100% tap water connection in rural areas ये इन्होंने अचीव करे हैं? तो वो है जल जीवन मिशन के तहत। जल जीवन मिशन के तहत पुडुचेरी ने ये अचीव करे हैं 100% tap water connection in rural areas. तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है name the world's first intelligence ship set a navigate across the Atlantic. तो दुनिया के पहले बुद्धिमान जहाज का नेम आपको बताना है जिसने अटलांटिक को पार या नेविगेट करने के लिए इसे सेट करा गया है। तो उसका नेम है मे फ्लोवर 400। मे फ्लोवर 400 वर्ल्ड का फर्स्ट इंटेलिजेंस शिप है जिसे नेविगेट करा गया है। ये मानव रहित ये शिप रहेगा, टोटली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिप है। मे फ्लोवर इसका नेम है। अब इसके बारे में जो भी एडिशनल जानकारी है ये आपको पीडीएफ में मिल जाएगी, वहां से आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा।
अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि world food prize 2021 has been awarded to whom for her work in aquatic food system. विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 किसको जलीय खाद्य प्रणालियों में उसके काम के लिए ये दिया गया है? वर्ल्ड फूड प्राइज, विश्व खाद्य पुरस्कार। तो शकुंतला हरक सिंह, शकुंतला हरक सिंह को वर्ल्ड फूड प्राइज 2021 दिया गया है for her work in aquatic food system के लिए। तो विश्व खाद्य पुरस्कार शकुंतला हरक सिंह को दिया गया है। Who has received authorization from RBI to operate prepaid payment instrument. तो प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट के थ्रू किस कंपनी ने ऑथराइजेशन ले लिया है आरबीआई से? तो पहले अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि बजाज फाइनेंस ने, और जो सेकंड अभी हाल ही में जो दूसरी कंपनी बनी है जिसने प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट के तौर पर ऑथराइजेशन ले लिया है वो है एनरूट टेक्नोलॉजी। तो एनरूट टेक्नोलॉजी का नेम आपको याद रखना है। इसने प्रीपेड पेमेंट इंटरफेस कंपनी के रूप में काम करने के लिए आरबीआई से प्राधिकरण प्राप्त हुआ है एनरूट टेक्नोलॉजी का, और बजाज फाइनेंस दोनों का नेम आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Google Pay users in the US, अब जो भी गूगल पे यूजर्स होंगे यूएस में will now be able to send money to Google Pay users in India and Singapore. अब इसके लिए गूगल ने किस कंपनी या किन दो कंपनियों के साथ पार्टनरशिप करी है वो आपको बताना है। यूएस और सिंगा इंडिया और सिंगापुर में गूगल पे उपयोगकर्ताओं ने अब अब ये क्वेश्चन थोड़ा उल्टा आ गया है, लेकिन आपको ये याद रखना है कि यूएस में जो भी यूजर्स हैं वो गूगल पे के थ्रू मनी ट्रांसफ़र करेंगे, इंडिया और सिंगापुर में अब वो कर सकते हैं। तो इसके लिए गूगल ने जो समझौता करा है वो दो कंपनीज हैं, एक है वेस्टर्न यूनियन और एक है वाइज। जो समझौता रहा है इन दो कंपनियों के बीच ये समझौता रहा है, तो ये आपको याद रखना है। अब आपको ये याद रखना है, अगर आपने वीडियो अभी तक शेयर नहीं करी है तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to National Statistical Office, Ministry of Statistical and Programme Implementation MoSPI. अब ये मॉस्पी के थ्रू कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स हर महीने के लास्ट में या हर महीने के स्टार्टिंग में जो पिछले महीने का टोटल कैलकुलेट करा जाता है। तो ये अप्रैल में जो भी रहा है consumer price index retail inflation कितना रहा है वो आपको बताना है कि उपभोक्ता मूल्य सूचकांक या खुदरा मुद्रा स्फीति अप्रैल में जो रहा है 4.29% रहा है। तो ये आपको याद रखना है। सीपीआई अप्रैल का 4.29, मार्च का 5.52%, फरवरी का 5.03% और जनवरी का 4.06%। ये लाइन से मैंने ये प्रोवाइड कर दिए हैं, आप अच्छे से इसको पढ़ लीजिएगा। एक नंबर में ये पूछ लिया जाएगा तो आपको ये अगर पता होगा तभी आप ये एक नंबर में यहाँ से अच्छे से टिक करके आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हार्ले डेविडसन, हार्ले डेविडसन एक कंपनी है। अब ये कंपनी किस देश की है वो आपको बताना है, लेकिन इसने करा क्या है, इसने एक लॉन्च करा है all electric motorcycle brand live wire. अब इस मोटरसाइकिल का नेम आपको याद रखना है लाइव वायर, और ये फुल ही इलेक्ट्रिक बाइक होगी, ये बिना पेट्रोल के चलेगी, इलेक्ट्रिक बाइक है लाइव वायर। हार्ले डेविडसन के द्वारा इसे लॉन्च करा गया है। और ये किस देश की कंपनी है हार्ले डेविडसन, तो ये है अमेरिका की। तो ये आपको याद रखना है, अमेरिका की कंपनी है हार्ले डेविडसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been appointed to the executive committee of International Council for Advertising Self Regulation. विज्ञापन स्व विनियमन के लिए अंतर्राष्ट्रीय परिषद की कार्यकारी समिति में किसे नियुक्त किया गया है, तो वो है, उनका नेम है मनीषा कपूर। मनीषा कपूर को एग्जीक्यूटिव कमेटी का चेयरमैन बनाया है। अब वो कमेटी कौन सी है, International Council for Advertising Self Regulation. Next question है South Indian Bank has rolled out video KYC account opening facility. The digital initiative help the customer open an account through a video call. Where is the headquarter of the South Indian Bank? तो आपको बताना है कि साउथ इंडियन बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, जिसने हाल ही में video KYC account opening facility launch करी है। वीडियो केवाईसी खाता खोलने की सुविधा लॉन्च करी है। ये एक डिजिटल पहल रहेगा जिसमें वीडियो कॉल के माध्यम से ग्राहकों को खाता खोलने में मदद करेगा। तो ये साउथ इंडियन बैंक है, इसका हेडक्वार्टर केरल के थ्रिसूर में है। आपको याद रखना है केरल के थ्रिसूर में इसका हेडक्वार्टर है और इसी ने video KYC account facility launch करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Geojit Financial Services has inked a pact with Punjab National Bank to offer 3 in 1 account. तो which bank is merged with PNB from 1 April 2020? Geojit Financial Services ने अब किसके साथ समझौता करा है? तो मेन है Punjab National Bank. Geojit Financial Services ने जो समझौता करा है पंजाब नेशनल बैंक के साथ करा है। अब ये समझौता किस लिए है? जिसमें थ्री इन वन पेशकश की जाएगी। नेशनल बैंक के साथ समझौता करा है, three in one account facility इसमें दी जाएगी। आपको बताना है कि 1 अप्रैल 2020 से पीएनबी में किन दो बैंकों का विलय हो गया था? तो यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया Oriental Bank of Commerce दोनों का विलय रहा है पंजाब नेशनल बैंक में। एनटीपीसी में ये क्वेश्चन आया था कि बैंक ऑफ बड़ौदा में किन दो बैंकों का विलय रहा है, तो देना बैंक और विजया बैंक। ये क्वेश्चन एनटीपीसी में आया था, तो ये आपको याद करते चलने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the chairman and managing director of Bharat Petroleum Corporation Limited. Bharat Petroleum Corporation Limited के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में जो अपॉइंट हुए हैं उनका नेम है अरुण कुमार सिंह। अरुण कुमार सिंह का नेम आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which edition of India Swiss financial dialogue has been held virtually in New Delhi. तो भारत स्विस वित्तीय वार्ता का कौन सा संस्करण वस्तुतः नई दिल्ली में आयोजित किया गया है, तो वो है फोर्थ एडिशन। फोर्थ एडिशन ये अभी हाल ही में इंडिया स्विस फाइनेंशियल ये सब सबमिट रहा है, फोर्थ एडिशन इसका ये रहा है। नेक्स्ट बैंक नेक्स्ट क्वेश्चन है, veteran coach V Chandrasekhar passed away recently. तो ये फेमस कोच थे, किस स्पोर्ट से संबंधित हैं वो आपको बताना है, तो वो है टेबल टेनिस। टीटी के कोच रहे हैं और फेमस प्लेयर थे, ये आपको याद रखना है इनका नेम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1971 the beginning of India's cricket greatness has been authored by whom. तो ये दो लोगों के द्वारा ये इसको लिखा गया है, इसके ऑथर टू हैं, दोनों के नेम आपको याद रखने हैं, बोरिया मजुमदार और Gautam Bhattacharya. 1971 the beginning of India's cricketing greatness इनके द्वारा ये लिखी गई है, बोरिया मजुमदार और गौतम भट्टाचार्य के द्वारा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उससे पहले अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं करा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, जहां तक रिच हो वहां तक शेयर करें वीडियो को। अभी बीसीसीआई ने अनाउंस करा है appointment of whom as head coach of team India के सीनियर वुमेन टीम का। तो अभी कोच बनाया है बीसीसीआई ने वुमेन्स की सीनियर टीम का, तो उनका नेम आपको बताना है। भारतीय क्रिकेट काउंसिल बोर्ड ने टीम इंडिया के जो वरिष्ठ महिला टीम के जो कोच बनाए हैं वो हैं रमेश पवार। रमेश पवार को वरिष्ठ महिला टीम के टीम इंडिया के कोच बने हैं रमेश पवार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which payment bank has launched Digi Gold, a digital platform for customer to make investment in gold. तो किस पेमेंट बैंक ने ग्राहकों के लिए सोने में निवेश करने के लिए digital platform Digi Gold launch किया है? तो वो कौन सा पेमेंट बैंक है जिसके द्वारा डिजी गोल्ड लॉन्च करा गया है? तो वो है Airtel payments bank. Airtel payments bank के द्वारा ये लॉन्च करा गया है डिजी गोल्ड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rythu Bharosa scheme is a scheme of which state. तो रायतू भरोसा योजना किस राज्य की योजना है? तो वो है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट की स्कीम है रायतू भरोसा स्कीम। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि KP Sharma Oli has been reappointed as a prime minister of which country. तो केपी शर्मा ओली को किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है? तो वो है नेपाल। तो बस आपको इतना याद रखना है कि अभी दोबारा से अपॉइंट हुए हैं KP Sharma Oli as a prime minister of Nepal. Next question है, who has received over USD 83 billion in remittance in 2020? 2020 में किस देश ने रिसीव करा है सबसे ज़्यादा रेमिटेंस, मतलब जो बाहर से पैसा आया है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पर आया है, जो 83 बिलियन है according to a World Bank report. 83 billion अमेरिकी डॉलर सबसे ज़्यादा जो बाहर देशों से आया है, जो इंडिया में रहते हैं, जो फॉरेनर हैं, जो इंडिया के थे लेकिन बाहर जाकर बस गए हैं, लेकिन वो अपने परिवारों के लिए पैसा भेजते हैं, उसे ही रेमिटेंस कहा जाता है। और इसमें इंडिया टॉप पर है। इंडिया के इंडिया में जो भी लोग थे जो बाहर रहने गए थे, सबसे ज़्यादा रेमिटेंस वही लोग भेजते हैं। इंडिया टॉप पर है, चाइना सेकंड पे है, मैक्सिको थर्ड पर है। और यूएसए से सबसे ज़्यादा पैसा गया है एज अ रेमिटेंस के तौर पर। तो ये भी आपको याद रखना है। जितनी भी CurrentAffairs थी सारी मैंने आपको इस वीडियो में बता दी है। जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस थे सब हमने इसमें डिस्कस कर लिए हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपका स्कोर कितना रहा और वीडियो कैसा लगा, ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जहां तक रिच हो, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सअप हर जगह वीडियो को शेयर करना ना भूलें। बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे जितनी भी अपकमिंग वीडियोस होंगी उनका नोटिफिकेशन डे बाय डे मिलता रहेगा। इसी के साथ गुड बाय, मस्त रहें, व्यस्त रहें।